नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Ajayastromoneyguru चैनल पर। मैं हूं नीना और आज हम लेकर आए हैं सोलापुर दाल बाजार की नवीनतम अपडेट्स और एडवांस विश्लेषण। आज की बात सोलापुर दाल बाजार की है, जहां तूर की कीमतों में आज सुबह मामूली गिरावट देखी गई है। कमजोर खरीद के कारण तूर के भाव में थोड़ी सी कमी हुई है, लेकिन चने और उड़द के भाव में स्थिरता बनी हुई है। नई गुलाबी किस्म तूर की कीमतें पचास रुपये की मामूली गिरावट के साथ 9000 से 9600 रुपये प्रति क्विंटल के बीच बोली गई हैं। आज बाजार में 50 ट्रकों की आवक देखी गई है, जो पिछले कारोबारी दिन की आवक के समान है। मिल क्वालिटी चने की कीमतें 5000 से 5600 रुपये प्रति क्विंटल के दायरे में स्थिर बनी रही हैं। इसी तरह अन्नागिरी चने के भाव में भी कोई बदलाव नहीं हुआ है और इसके भाव 5600 से 5700 रुपये प्रति क्विंटल के दायरे में बोले गए हैं। पिछले कारोबारी दिन की आवक के समान आज बाजार में केवल एक ट्रक चने की आवक हुई है। इसके अलावा दाल बाजार में उड़द की कीमतें स्थिर रही हैं और इसके भाव 7000 से लेकर 9200 रुपये प्रति क्विंटल के बीच बोले गए हैं। बाजार में पिछले दिन के बराबर केवल एक ट्रक उड़द की आवक देखी गई है। इस पूरे संदर्भ में हम यहाँ देख सकते हैं कि सोलापुर दाल बाजार में तूर, चना और उड़द के भावों में कुछ बदलाव हुआ है, लेकिन वो बाजार अभी भी स्थिर है। हम आगे भी इसे गहराई से विश्लेषण करते रहेंगे और आपको लगातार अपडेट करते रहेंगे। धन्यवाद। आप सभी को शुभ दिन। Ajayastromoneyguru पर रहिए और बाजार की हर बदलती रुचियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।